तो भाइयों, खिलाड़ी भैया चैनल की कमाल की न्यू फ्रेश वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे आईपीएल 2024 के मैच नंबर 10 के dream11 prediction के बारे में, जो कि RCB vs KKR की टीम के बीच कल आपका शाम साढ़े सात बजे एम ए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में खेला जाएगा। और गाइस, ये मैच आप सभी के लिए जैकपॉट मैच होने वाला है। इस मैच में मैं कह के आप लोगों को जीएल विन कराने वाला हूँ। कैसे क्यों सब कुछ आपको पता चल जाएगा, बस आप लोग वीडियो को एंड तक देखते रहना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। साथ ही साथ अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। बाकी जिन भाइयों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल को आप लोग ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल टीम जो होती है वो आपको टेलीग्राम पे मिली मिलती है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से जा कर के ज्वाइन कर सकते हो। और बात कर लेते हैं सबसे पहले आप लोगों से इस वीडियो में पिच रिपोर्ट के बारे में, एंड देन बात करेंगे प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी दोनों ही टीमों की, ग्रांड लीग के की प्लेयर्स कौन से रहेंगे, कप्तान वाइस कप्तान आप किसे बना सकते हो, small league team and GL team किस तरीके से आपको क्रिएट करनी है। तो सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। पिच के बारे में अगर मैं आपसे बात करूं तो इस पिच पे टोटल 132 मैचेस खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम 70 बार और बैटिंग सेकंड करने वाली टीम 60 बार जीती है। दो मैच यहाँ पे टाई रहे हैं। 150 के अंडर स्कोर 50 बार बना है, 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच 40 बार, 170 से एक सौ नवासी के बीच 22 बार, 190 के ऊपर स्कोर 20 बार गया है। हाईएस्ट स्कोर किया है चेन्नई ने 246 का, लोएस्ट किया है बेंगलोर ने 70 का। ये एक हाई स्कोरिंग वेन्यू है, बाउंड्री काफ़ी छोटी है। अगर मैं बात करूं कल के मैच की तो कल के मैच में आपको 180 प्लस टारगेट देखने को मिल सकता है, चाहे कोई भी टीम पहले बैटिंग करे। ठीक है गाइस, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखना। पेस वर्सेस स्पिन, यहाँ पे गाइस स्पिन की स्पिन को उतनी अच्छी हेल्प नहीं मिलती है। 10 विकेट में से 8 विकेट पेसर्स ही लेते हैं maximum of time. By chance एक दो मैचेस ऐसा होता है इसमें स्पिनर्स अच्छा कर जाते हैं, तो स्पिनर्स आपको सिर्फ और सिर्फ जीएल में ट्राई करने हैं, वो मैं आपको बता दूंगा कौन से स्पिनर्स लेने हैं कौन से पेसर्स लेने हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं गाइस आप लोगों से इस वीडियो में जो मैंने आपको फ्री गिव अवे रखा है उसके बारे में। फ्री गिव अवे गाइस ये है टेन थाउजेंड रुपीज़ का कि हाईएस्ट रन कौन बनाएगा और हाईएस्ट विकेट कौन लेगा। ये दो आसान से सवाल हैं, इनके आपको जवाब देने हैं कमेंट सेक्शन में। एकदम से कमेंट सेक्शन एकदम से फ्री है, कोई भी पैसा चार्ज नहीं होता कमेंट करने का, तो आप अपना लक आजमा सकते हो। अगर आपका सवाल का जवाब सही गया तो आप पूरे के पूरे दस हज़ार रुपये विन कर सकते हो। आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे कॉन्टैक्ट कर लेना, आपको मनी ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं प्लेइंग इलेवन के बारे में। प्लेइंग इलेवन में Faf du Plessis, Kohli, Cameron Green, Patidar, Glenn Maxwell, Arun Rawat, Dinesh Karthik, Yash Dayal, Alzarri Joseph, Mayank Dagar, Mohammed Siraj.
ये रहेगी आरसीबी की प्लेइंग इलेवन। इसमें बॉलिंग ऑप्शन में बात करूँ तो यश दयाल, अल्जारी जोसेफ, मयंक डागर, मोहम्मद सिराज और आपके ग्लेन मैक्सवेल, ये इनके पांच मेन बॉलर्स हैं। अगर मैं बात करूँगा इस के के आर की साइड से तो Andre Russell, Mitch Starc, Harshit Rana, Varun Chakravarthy और एक आध दो ओवर आपको करते हुए नजर आएंगे। इम्पैक्ट प्लेयर का भी रूल है तो इम्पैक्ट प्लेयर भी आपको ओवर्स करते हुए नजर आएंगे। वेंकटेश अय्यर, सुनील नारायण, तो सुनील नारायण को ओवर मिल सकते हैं, तीन चार ओवर पूरे कराने के चांसेस हैं सुनील नारायण के, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखना। अगर ओपनिंग करते हैं तो सीबीसी की काफ़ी अच्छी चॉइस रह सकते हैं। प्लेइंग इलेवन मैंने आपको बता दी। बात करते हैं ग्रांड लीग के की प्लेयर्स के बारे में। ये रहेंगे गाइस के के आर की साइड से ग्रांड लीग के की players Shreyas Iyer, Rinku Singh, Andre Russell, Mitch Starc. Mitch Starc, Andre Russell जो है बॉलिंग से अच्छी परफॉर्मेंस करेंगे। श्रेयस अय्यर, रिंकू सिंह बैटिंग से अच्छी परफॉर्मेंस करेंगे। अगर आरसीबी की साइड से बात करूं तो ये तीन बैट्समैन काफ़ी अच्छा करेंगे, मोहम्मद सिराज और मैक्सवेल ये बॉलिंग से काफ़ी अच्छा करने वाले हैं, तो ये ग्रांड लीग के की प्लेयर्स रहने वाले हैं। सीबीसी की अगर मैं आपसे बात करूं तो सीबीसी का ऑप्शन जो कल के मैच में रहने वाले हैं Shreyas Iyer, Glenn Maxwell, Cameron Green और आपके यहाँ से आंड्रे रसल, ये चार प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। आप इनको सीबीसी ट्राई कर सकते हो, चाहे वो जीएल हो चाहे वो स्मॉल लीग हो, अपने अकॉर्डिंग रिस्क ले सकते हो। और बाकी मिच स्टार्क और मोहम्मद सिराज पर रिस्क तभी लेना जब इनकी टीम पहले बॉलिंग कराए। अगर मान के चलिए आरसीबी पहले बॉलिंग कराती है तो सिराज को, और अगर केकेआर पहले बॉलिंग कराती है तो स्टार्क को आप लोग कैप्टन करके चल सकते हो। ठीक है गाइज, बात कर लेते हैं अब आप लोगों से अपनी स्मॉल लीग टीम के बारे में। स्मॉल लीग की हमारी टीम जो रहने वाली है उसमें फिलिप साल्ट को रखूँगा विकेट कीपर सेक्शन में। बैटिंग सेक्शन में ये चार प्लेयर रहेंगे, Kohli, du Plessis, Shreyas Iyer, Rinku Singh. Allrounder section से मैक्सवेल, रसल, ग्रीन और बॉलिंग सेक्शन से स्टार्क और मोहम्मद सिराज, वरुण चक्रवर्ती। ये हमारी स्मॉल लीग की टीम रहने वाली है। बाकी भाई जो हमारी फाइनल टीम होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। गिव अवे में आप लोग पार्टिसिपेट करना बिल्कुल भी मत भूलना, जरूर से पार्टिसिपेट करना। बाकी बस यही थी आज की वीडियो। मैं मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।